दोस्तों किसी ने सच ही कहा है कि कुछ चीजों पर साच्छात भगवान की क्रिपा होती है और यही क्रिपा अस्सी के दसक में दिखाई जाने वाली रामायर धारवाहिक के उपर भी देखने को मिली तभी तो बालक स्वरू भगवान राम और कवे वाले सीन को लेकर कलाकारों का कई घंटों तक भूखे प्यासे काम करना यह सब कुछ ऐसे हुआ मानो इश्वर खुद इस धारवाहिक को बना रहे हूँ लेकिन यह सब हुआ कैसे और किस तरह इस धारवाहिक को सूट करने के दोरान कलाकारों ने वह चमतकार अनुभव किया जिसकी कलपना करपाना भी असंभव लगता है 78 एपिसोट के रामायर धारवाहिक में ऐसी बहुत सी घटनाए घटी है जिसके बारे में जानकर आपके भी होज उर जाएंगे 1987 में दूर दर्सन पर देश के सबसे पहले धारवाहिक सीरियल रामायर का प्रसारड हुआ था रामानन सागर जी ने सीरियल को बनाने में पानी की तरफ पैसे बहा दिये बहुत ही कम लोग या बात जानते हैं कि सूपर शूपर हिट होने वाले रामायर धारवाहिक को सूचना और प्रसारड मंत्राले से कई बार रिजेक्ट होने का सामना भी करना पड़ा जिसके चक्कर में रामानन सागर जी ने कितनी ही बार सरकारी दप्तरों के चक्कर भी लगाई तब जाकर रामायर को प्रसारित करने की इजाजत मिली थी सबसे पहले रामानन सागर ने रामायर का एक सेंपल एपिसोड सूचना और प्रसार मंत्राले के अधिकारियों को दिखाया जिसके बाद उन्होंने पहली दफार रिजेक्ट कर दिया था सरकारी अधिकारियों के अनुसार इस धारावाहिक में माता सीता को कट इसकट पहने हुए दिखाया गया था साथ ही उन्होंने कुछ और वदलाओ का भी जिक्र किया जिसके बाद रामानन सागर जी ने दोबारा से सुटिंग करके पहला एपिसोड तैयार करवाया और फिर उसको दिखाया गया लेकिन उस एपिसोड को भी प्रसारण मंत्राले द्वारा रिजेक्ट कर दिया गया और फिर एक बार आओर रामानन सागर ने शेंपल एपिसोड तैयार किया लेकिन उससे भी रिजेक्ट कर दिया गया देश में पहली वाद धार्मिक सीरियल तैयार किया जा रहा था जिसका प्रसारण टीबी पर होना था इसलिए इस बात का सुनिश्चित होना बहुत जरूरी था कि किसी भी प्रकार की कोई कमी ना रह जाए जिससे लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस ना पहुँचे रामानन सागर जी ने खुद एक इंटर्वी में यह बात बताई थी कि सूचना प्रसारण मंत्राले में चकर काट काट कर मेरी दो से तीन जोडी जूते घिस गए थे लेकिन आखिरकार दो साल के बाद रामाईड को हरी जंडी मिल गई और तब जाकर इस दूरदर्शन पर इसे प्रसारित करने का मौका मिला उस समय फेलमें जितने बजट में बनकर तयार होती थी उससी जाधा पैसो में दोस्तों रामाईड का एक एपिसोड तयार किया गया था सबसे जाधा मज़ेडार इस धारावाही किस्तूटिंग के किस्से हैं क्योंकि दोस्तों रामायर को सूट करने के लिए सही लूकेशन का ढोलना बहुत जरूरी था जिसमें काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा वह एक ऐसी जगह चाहते थे जहां पहाड, नदी, समुद्र और पेड़ पौधे सब कुछ हो और मुंबई जैसे भीडबार वाली जगह पर इस तरह का सूट कर पाना बहुत ही मुश्किल और महंगा था उपर से रामायर में कई सारे किरदारों की जरूरत थी इस वज़े से सूटिंग की लोकेशन को लेकर रामानन सागर ने भारत के कई सारे शहरों के चक्कल लगाए और फिर हरी भाई नाम की एक व्यक्ति ने उन्हें गुजरात में महजूद एक बेहतेरीन जगह का नाम बताया और दोस्तों वह जगह थी उमर गाओं जहां रामानन सागर गए और उन्हें वह जगह भागई जिसके बाद सारी सूटिंग यहीं पर सुरू की गई धारवाहिक के निर्माता निर्देशत रामानन सागर जी के बेटी प्रेम सागर ने अपने एक इंटर्वियू में यह बात बताई की सीरियल के निर्मार के पीछे दिब्वे सक्तियों और साधूं का मर्ग दर्शन भी था इसके साक्षी वह स्वयन थे वही बाल स्वरू भगवान राम और काग भूसर की जाने वाली सीन से जुड़ा एक किस्सा उन्होंने साजा किया वह बताते हैं की काग भूसर जी बालक राम की परिच्छा लेने के लिए आते हैं इसके बारे में आपको ही पता होगा लेकिन दोस्तों कववे वाले सीन को सुटिंग करना बहुत ही कठिन था एक तरफ एक छोटा बालक दूसरी तरफ एक कववा आखिर कैसे सुटिंग हो सबसे पहले तो बड़ी मुश्किल से एक कववा पकड़ा गया और उसे स्टेज फ हाथ जोड़कर उसे प्रड़ाम किया और बोले की हे कग भूसर जी मैं संकट में हूं कृपया मेरी सहायता करिये इसके बाद जो हुआ उसे दीक कर दोस्तों हर कोई हैरान था एक ऐसा चमतकार हुआ कलाकावर जिस तरह काम करता है ठीक उसी तरह कववा भी काम कर रहा था प पापा जी कहते थे कि बच्चों को देखा तू कववा उसकी तरब देखता था तब प्रामानन सागर जी कहते थे कि वह रोटी लेने लगता था वह बच्चों के साथ ऐसे खेल रहा था मानो कोई पाल तू कववा हो यह सब देखकर कोई भी यकीन नहीं करेगा मानो काग भ कर ना जाने कहां गायब हो गया रामायड मी माता सीता का किर्दार निभाने वाली दीपी का चिखिलिया के अनुसार रामानन सागर हर एक सीन को बिलकुल परफेक्ट तरीके से करना चाहते थे उन्हें किसी भी प्रकार की कमिम नहीं चाहिए थी वह रात में दो तीन बज़े तक सुटिंग करते थे इसलिए दीपिका पूरे महीने साइट पर ही बिताती उनका मुंबई आना जाना भी नहीं हो पाता था और आपको बता दे जब रामायर कुछ सुटिंग हुई तो उस टाइम दीपिका की उम्र मात्र 15 साल थी और जब उन्हें ये रोल आफर हुआ तो उन्हें इस बात का बिल्कुल भी अंदाला नहीं था कि यह सीरियल इतिहास रचने वाला है दीपिका ने अपने एक इंटर्वी में यह बात बताई इस सीटा का किरदार करने के बाद उन्होंने कभी भी छोटी ड्रेज पहनी ही नहीं दोस्तो रामायर में काम करने वाले हर एक किरदार को लोग बिल्कुल असली समझते थे भागवान राम का किरदार निभाने वाले अरुन गोविल को देखकर लोगों को ऐसा लगता जैसे भागवान राम आ गए हो वह जहां कहीं भी जाते लोग उनके पैरों पे गिर जाते यहां तक कि आज भी अरुन गोविल क लोग भागवान राम कहकर बुलाते हैं पर बहुत ही कम लोग यह बात जानते हैं कि भागवान राम के किरदार के लिए अरुल गोबिल को फालर रिक्चेक्ट कर दिया गया था जी हां लेकिन बाद में उनकी मासूम और प्यारे मुस्कान को देखकर रामानन सागर ने इन्हे अपना राम चुन लिया वैसे अरुन गोबिल से जुड़ा एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग किस्सा है वह यह है कि जब भरत के द्वारा भागवान राम को यह सूचना मिलती है कि राजा दस्तरत नहीं रहे तो उस समय कैसा रियक्चन देना चाहिए यह तय करपाना अरुन सार्ष के लिए बहुत मुश्किल था क्योंकि वह एक भगवान का किरदार अदा कर रहे थे और भगवान रो नहीं सकते और चेहरे उदासी का भाव लाने नहीं देना था क्योंकि भगवान राम की पाचान ही उसकी सादगी और हर परिस्थिती में इस्तिर रहने की कारण ज तारीब भी मिली यहां तक कि भागवान राम की आखों में आशु देखकर जनता के भी आशु छलक पड़े लोग यह महसूस कर पा रहे थे कि पिता के जाने का गम भागवान राम को कितना हुआ है। बना दिया लेकिन बहुत ही कम लोग यह बाद जानते हैं कि जब रामानन सागर ने उन्हें यह रोल आफर किया तो उन्होंने इसे करने से साफ मना कर दिया था क्योंकि उस समय दारा सिंग 60 साल की हो गए थे इसलिए अपनी उम्र का हवाला देकर उन्होंने काम करने से इंकार कर दिया था पर जब रामान अं सागर जी ने काम करने के लिए जित करिये तब जाकर उन्होंने हन्मान जी का कิरदार निभाने के लिए कर दिया क्योंकि रामन 날 सागर जानते थे कि इस किरदार को कोई भली भात इंसान कर सकता है तो वह सिर्फ दारा सिंग ही है और इस किरदार को निभाने के लिए दारा सिंग ने अपनी स्रधा से चिकन मटन जैसी सभी चीजों को त्यागने की सपतली थी दारा सिंग हनुमान जी के बहुत बड़े भक्त थे इसलिए उन्होंने यह कहा था कि जब तक वह स्टूटिंग पू लच्मर का किरदार निभाने वाले सुनील लहरी को भी लोगों ने खूब पसंद किया अपनी सुटिंग के दिनों को याद करते हुए वह कहते हैं कि रामाईर की सुटिंग सुरू हुई थी तो कई सारे कलाकार पानी पीना तक छोड़ देते थे और वह 5-6 घंटे तक पान पानी नहीं पीते थे क्योंकि रामाईर की सुटिंग के समय आज जितनी सुविधा उपलब्ध नहीं थी साइट पर वासरों की काफी दिक्कते थी जिसकी वज़त से लोग पानी तक नहीं पीते थे क्योंकि अगर पानी पीएंगे तो टॉलेट जाना पड़ेगा और गाउ मुकस के साथ शिर्फ अुशुटिंग पर ध्यान देते थे कई दिनों तक लोग अपने घरों पर बात भी नहीं कर पाते थे इसके बारे में बताते हुए सुनील लेहरी कहते हैं कि उन दिनों हम सहर से बाहर सुटिंग कर रहे थे जहां पर किसी नहीं प्रकार के फोन का इं तक लाइन लगा खड़े रहते थे जो ऐसे तो रामाइड की सुटिंग के दिनों के तो कई किसे चर्ची थे लेकिन उसमें से एक किसा सुग्रेव के रोल को लेकर है असल में रामायर में साधी काश्टिंग हो चुकी थी लेकिन रामानन सागर सुग्रीन के किरदार को लेकर काफित चिंतित थे उन्हें इस रोल के लिए कोई बेहतरीन कलाकार मिल ही नहीं रहा था और इस परिशाने में वह एक दिन भगवान राम का नाम लेकर सोए और फिर सुवह बहुत ही गजब का चमतकार हुआ अगले हिद इंडोर से एक पहलवान आया जिसे तुरंत ही सुग्रीव के रोल के लिए सेलेक्ट कर लिया गया और यह रोल निभाने वाला कोई और नहीं बलकि दोस्तों श्याम सुन्दर थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है और इस तरह के कई सारे किस्से रामायर के सुटिंग के दवरान हुए जिनोंने इस धारवाहिक को दोस्तों हमेशा हमेशा के लिए अमर करके सबके दिलों में बसा दिया यह धारवाहिक आज भी बहुत ही खास और नायाब है और सव साल बाद भी जब लोग इसे देखेंगे तो यह उतना ही अच्छा लगेगा सबके दिलों में उतर जाएगा आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर दें मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ नया सीखते हैं